हलो फ्रेंट्स वेलकम टू माइ क्रेटीव लाउंज आज हम आपके लिए बहुत इबीटिफ़ल बेडी स्वेटर लेकर आए है इस स्वेटर को मैंने वन टू यर के बेडी के लिए बनाया है और नैक्स से मैंने इसको बुनना स्टार्ट किया है next से पहले इस part को बुनकर complete किया है फिर उसके बाद फंदो को divide करके दोनों sleeve और front और back के part को different design से यहाँ पर बुनकर complete किया है आप इसी तरह का sweater इसे छोटे या बड़े size में भी बुनकर complete कर सकते हैं बस आपको यहाँ पे जब next से आप start करेंगे तो छोटे size के लिए थोड़े से कम stitches लेने हैं और बड़े size के लिए थोड़े extra stitches लेकर और इस part को भी कम ज़्यादा करके आप इसी तरह का sweater बहुत इजिली तयार कर सकते हैं तो चलिए कैसे हमें इसको बनाना है start करते हैं इस baby sweater को बनाने के लिए हम यहाँ पे 81 stitches 81 फंदे इस तरह से अपनी सलाई में डाल लेंगे और फंदे डालने के बाद अब यहाँ से इसको हम बनना start करेंगे चाहे right side की row हो चाहे wrong side की row हो दोनों side से हम इसको सीधा सीधा बनेंगे और सीधा सीधा बनते हुए 8 rows हम बनकर complete करेंगे तो वो rows आपको देखे कैसे बननी है starting में जो first फंदा है हर एक row की starting में हमें इस फंदे को ऐसे slip करना है बिनाबोने दूसरी सलाई में लेना है और next जितने भी फंदे हैं फिर उन फंदों को हम सीधा बनते हुए ऐसे इसी तरह से सीधा बनते-बनते हमें 8 rows बनकर complete करनी है दोनों side से सीधा-सीधा बनते हुए total यहाँ पे यह 8 rows मैंने बनकर complete कर ली है तो जब यह 8 सलाईया हमारे complete हो गई तो आप यहाँ से right side से देखेंगे यह 4 हमारी इस तरह की यह उल्टे-उल्टे lines आपको नजर आएंगे अब इसके बाद यहाँ से जो total हमारे फंदे थे 81 फंदे उसमें से 8-8 फंदे दोनों side हम बटन पट्टी के लिए रखेंगे और जो बीच के 65 फंदे हैं उनसे हम यहाँ पे design बनाएंगे तो अब 9 फंदा हम slip करेंगे जैसे अभी तक हम करते हुए आए थे ऐसे हम फंदा लेंगे बिना बुने दूसरी सराई में लेकर धागा पीछे ले जाएंगे अब बटन पट्टी के total हमें 8 फंदे बनने हैं तो एक फंदा तो यह हो गया जो हमने slip किया इसके अलावा 7 फंदे हम यहाँ पे सीधे बुन लेंगे तो अब यह total फंदे को slip करने के बाद 7 फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं 8 फंदे हमारे यह बटन पट्टी के हो चुकी हैं इसके बाद अब हम next 4-4 फंदों को design देते हुए बुनेंगे तो वो pattern देखे आपको किस तरह से follow करना है हम धागा आगे लेकर आएंगे एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे इस फंदे को उल्टा बुन लेने के बाद जो next हमारे 3 फंदे हैं इन फंदों में से जो ये center का फंदा है इसके दोनों साइड हमें जाली देनी है सीधा बुनते होए इन तीनों फंदों को में सीधा बुनना है लेकिन ये जो center वाला फंदा है इसके दोनों साइड हमें जाली देनी है लिया जाएगी, तो जो हमारे ये 3 फंदे थे, उसके हमारे 5 हो गए, अब इसी सिक्वेंस को हम फॉलो करते जाएंगे, जो हमने बटन पट्टी के फंदों को बुनने के बाद, एक फंदा उल्टा बुना, तीन फंदों को सीधा बुना, दो सेंटर के फंदे के दोनों साइट जाली देते हुए, तो यही हमें रिपीट करते जाना है, जब तक हमारे लास्ट में 9 फंदे नहीं रह जाते, फिर लास्ट में आपके 9 फंदे होंगे, और फिर वहां तक हमें यही सेक्वेंस फॉलो करनी है, तो देखिए आपको कैसे करनी है, रिपीट अब हम करेंगे वैसे ही, धागा आगे लेकर आएंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे, फिर यह नेक्स्ट तीन फंदों के हम 5 बनाएंगे, पहला फंदा स अब इसी तरह से बुनते हुए हम अपने एंड में आ चुके हैं, अब यहां तक सिक्वेंग्स फोलो करने के बाद हमारे पास 9 फंदे हैं, तो इन 9 फंदों में से एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, और फिर यह जो 8 फंदे हैं, जो बटन पट्टी के फंदे हैं, इनको हम सीधा बुनेंगे, तो ऐसे हमारी यह 9 फंदा कम्प्लीट हो जाएगी, इसको स्लिप करने के बाद यह next 7 फंदे हम सीधे बुनेंगे, अब इनको बुन लेने के बाद, फिर फंदा यह जो हमने स्लिप किया था और यह 7 फंदे, 8 हमारे बटन पट्टी के फंदे बुन चुके हैं, अब हमें यहां पे क्या करना है, जो फंदा हमें यह जैसा दिख है वैसे हमें बुनलना है एक खंध हमने अलटा है तो यहां यह सीधा नजर आ रहा है तो इसको हम सीधा बूलेंगे ऐसे फिर हम धागा आगे लेकर आएंगे और फिर हम यह जो फंदे जो हमने वहां से सीधे बुने थे, तीन फंदों के हमने पांच बनाए थे, तो हम इनको यहां पर उल्टा बुनेंगे, जैसे यह जो जाली हमने दी थी इसको भी उल्टा, फिर नेक्स्ट उल्टा, फिर नेक्स्ट जाली आएगे इसको भी उल्टा, ऐसे और फिर यह उल्टा फिर एक पंदा सीधा पांच फंदे उल्टे यही सिक्वेंस हम बटन पट्टी के फंदों से पहले तक बुनकर कम्प्लीट करेंगे इस रो को यहां तक बुन लेने के बाद अब एंड में हमारे पास यह एट फंदे बटन पट्टी के हैं और एक फंदा यह सीधा जो कि हमारा डिजाइन के अकॉर्डिंग महाँ पे हमने उल्टा बुना था पहले इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे ऐसे और अब ये जो 8 फंदी हैं, इनमें हम starting के 3 फंदों को सीधा भुन कर, ये जो बीच के 2 फंदे हैं, इन पे हम button hold देंगे, तो उसके लिए पहले हम 3 फंदों को button पट्टी के जो ये 8 फंदे हैं, इनमें से 3 फंदों को सीधा भुन लेंगे, फिर दागा आगे लेकर आएंगे, और ये next जो दो फंदे हैं, इन दो फंदों को ऐसे लिटते हुए, सीधा बुनते हुए हम एक बना देंगे तो जो हमने धागा भी आगे लिया था, उससे हमारी ये जाली बन जाएगी, इससे हमारी ये बटन होल बन जाएगा फिर इसके बाद जो next तीन फंदे हैं, इनको हम सीधा बुन देंगे ऐसे हमारी ये 10th रो कम्प्लीट हो जाएगी, अब हम 11th रो पर आ गए है तो अब हमें इस रो को वैसे ही बटन पटी के फंदों को फंदा स्लिप करके धागा पीछे ले जाएगे, सीधा बुनना है अब ये जो हमने जाली दी थी, इसको भी हम बुन लेंगे सीधा तो टोटल 8 फंदे बटन पटी के हमारे हो गए है और यहाँ ये बटन होल भी आ गया है अब हमें इस रो को क्या करना है कि जो फंदा आपको जैसा नजर आ रहा है उसको हमें वैसे ही बुनना है जैसे धागा आगे लाएंगे हम, एक फंदा ये उल्टा नजर आ रहा है इसको हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे, पांच फंदे सीधे बुनेंगे फिर एक पंदा उल्टा बुनेंगे तो इसी सिक्वेंस को हमें end तक फॉलो करना है अब end में एक पंदा हमारा ये उल्टा बुनकर जो हमारे आठ बटन पट्टे के फंदे हैं इन सारे फंदों को हम सीधा बुनकर इस रो को कम्प्लीट करेंगे ऐसे हमारी ये 11th row कम्प्लीट हो जाएगी अब 12th row को देखिए हमी किस तरह से बुनना है इसमें जो ये बटन पट्टी के फंदे हैं इनको तो हम सीधा बुनेंगे पहला फंदा स्लिप करके next फंदों को सीधा बुनकर फिर हम जो design के फंदे हैं जैसे पहला फंदा ये सीधा नजर आ रहा है इसको हम सीधा बुनेंगे फिर पांच फंदे उल्टे बुनेंगे फिर सीधा फंदा दिख रहा है इसको सीधा बुनेंगे फिर पांच उल्टे एक सीधा पांच उल्टे तो जो फंदा आपको जैसे दिख रहा है वैसे हम यहां end तक इसको यह जो सीधा फंदा है इससे पहले 5 फंदे उल्टे एक फंदा सीधा और फिर यह जो 8 फंदे बटन पटी के हैं इन सारे फंदों को सीधा बुनकर इस 12th row को हम complete करेंगे तो ऐसे इसको हम बुनकर complete कर लेते हैं 12th row को मैंने यहां तक बुनकर complete कर लिया है अब इसके बाद हम right side 13th row पर आ गए हैं 13th row जो हमें बुननी है same as it is जैसे हमने 11th row बुनी थी जैसे यह जितने भी बटन पटी के फंदे हैं इनको सीधा बुना था फिर एक फंदा यह उल्टा फिर 5 फंदे सीधे एक उल्टा 5 फंदे सीधे इसे sequence को follow करते हुए end में यह जो 5 फंदे सीधे एक फंदा उल्टा और यह 8 बटन पटी के फंदों को सीधा बुनकर इस row को हमें complete करना है अब हमारे फंदे जादा हो जाएंगे तो आपको यह इस तरह की circular needle की जरूरत पड़े के तो वो आप यहाँ पे use करें 13th row को मैंने यहाँ पे बुनकर complete कर लिया है अब हम 14th row पर आ गए है wrong side की row इस सारी row को 14th row को 12th row की तरह हमें बुनकर complete करना है first पंदा slip करके जो बटन पट्टी के next पंदे हैं उनको सीधा बुनकर एक पंदा ये सीधा 5 पंदे उल्टे एक सीधा 5 पंदे उल्टे एक सीधा 5 पंदे उल्टे इसी sequence को follow करते हुए end में यहाँ पे हमें ये एक पंदा सीधा और जितने भी ये बटन पट्टी के पंदे हैं इनको सीधा भुनके इस तरह से हमें इस 14th row को complete करना है 14th row को मैंने यहाँ पे बुनकर complete कर लिया है अब हम अपनी 15th row पर आ गई है तो ये जो 15th row है इसमें हमें फिर से यहाँ पे इस तरह से दो जालिया देते जाना है तो उसके लिए starting के जो बटन पट्टी के फंदे हैं फर्स्ट पंदा स्लिप करके फिर next फंदो को हम सीधा बु बटन पट्टी के फंदो को बुन लेने के बाद अब हम design start करेंगे फर्स्ट पंदा design का उल्टा बुनेंगे ये हमारा उल्टा बुनते हम आई रहे हैं फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे अब हमारे पास यहाँ पे 5 फंदे हैं तो 5 फंदो में से जो ये center का फंदा है इस हम जाली देंगे तो अब पहले हम इन दो फंदो को सीधा बुन लेंगे तो इन 5 में से दो फंदे सीधे बुन लेने के बाद धागा आगे लेकर आएंगे फिर ये जो फंदा है इसको हम सीधा बुनेंगे तो जब हम इसको सीधा बुनेंगे एक जाली हमारे यहाँ पे हो ग हमारी यहां पे भी जाली आ गई तो दो जाली अब हमारी यहां पे हो गई है तो यह जो पांच फंदे थे इसके हमारे अब यह साथ बन जाएंगे तो ऐसे हमारे यह फंदे बढ़ते जाएंगे आगे अब फिर हम धागा आगे लाएंगे फिर हमें सेम वही रेपीट करना है ये जो फंदा है एक उल्टा बुनना है धागा पीछे लेकर जाएंगे फिर ये पांच फंदों में से पहले दो फंदे सीधे बुनेंगे धागा आगे लेकर आएंगे फिर ये जो सेंटर का फंदा है इसको सीधा बुनेंगे एक जाली हमारी ये हो जाएगे फिर धागा आग और नेक्स्ट फंदों पर इसी तरह से हमें 5 फंदों के साथ बनाने हैं, दो फंदे सीधे बुनकर धागा आगे ले आएंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे ले आएंगे, फिर यहां पर दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर एक उल्टा, तो इसको इस इस सिक्वेंस को हम फॉलो करते जाएंगे और एंड तक यहां तक हम इसी तरह से बुनकर फिर एक फंदा ये उल्टा बुनेंगे और बटन पट्पी के सारे फंदों को सीधा बुनकर इस रो को यहां तक हम कंप्लीट करेंगे 15th row को मैंने इहां तक बुनकर complete कर लिया है अब हम अपनी 16th row पर आ गए है 16th row को जैसे अब हम बुनेंगे ऐसे हमें 2 row और बुननी है जो 18th row आएगी वो भी हमें इस 16th row की तरह बुननी है और उसके बाद 20th row आएगी वो भी हमें ऐसे ही बुननी है तो इस row को आप ध्यान से देखे हमें कैसे बुनना है फर्स्ट फंदा वैसे इस लिप्ट करना है और नेक्स्ट फंदो को हम सीधा बुनेंगे जो बटन पट्टी के फंदे हैं तो इन फंदो को बुनने के बाद फिर एक फंदा ये सीधा नजर आ रहा है इसको हम सीधा बुनेंगे अब फिर धागा आगे लेकर आएंगे जो दो हमने जाली दी थी तो पांच फंदो के हमारे साथ हो गए थे तो अब हम ये एक फंदा सीधा बुननेने के बाद साथ फंदे उल्टे बुनेंगे साथ फंदे उल्टे बुन लेने के बाद एक फंदा फिर ये सीधा आ गया धागा पीछे ले जाकर इसको सीधा बुनेंगे धागा आगे ले आएंगे फिर से हमें वही फंदे आ गए हैं साथ फंदे इनको हम उल्टा बुनेंगे फिर सीधा फंदा नजर आ रहा है धागा पीछे ले जाएंगे इसको सीधा बुनेंगे धागा आगे ले आएंगे फिर से साथ फंदे हम उल्टे बुनेंगे तो इसी सिक्वेंस को हमें फॉलो करते जाना है तो ऐसे ही हम यहां तक एंड तक जो हमारा ये एक सीधा फंदा है इसको सीधा बुनकर और बटन पट्टी के फंदों को भी सीधा बुनकर इस रॉंग साइड की रोग को कम्प्लीट करेंगे 16th रो को मैंने यहां पर बुनकर कम्प्लीट कर लिया है अब हम राइट साइड की 17th रो पर आ गए है 17th रो को अब हम बुनना स्टार्ट करेंगे जैसे इस रो को हम बुनेंगे सेम अज़ इस वैसे हमें 19th रो को भी बुनना है तो अब इसको हम 1st पंदा स्लिप करके बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनकर अब हम यहां पर स्टार्ट करेंगे 1st पंदा यह जो डिजाइन का है इसको उल्टा बुनकर इस पंदे को उल्टा बुन लेने के बाद फिर next जो है 7 पंदे हम सीधे बुनेंगे साथ पंदों को सीधा बुन लेने के बाद फिर से एक पंदा उल्टा फिर साथ पंदे सीधे इसी सिक्वेंस को हमें फॉलो करते जाना है फिर से एक फंदा उल्टा लब जो फंदे आपको जैसे दिख रहे हैं जिस रो में डिजाइन के तो वैसे ही हम इनको भुनते जाना हैं अब इस तरह से जब हम इसको भुनते जाएंगे तो यहां तक एंड तक हमारे यही एक फंदा उल्टा, साथ फंदे सीधे, एक फंदा फिर उल्टा और फिर यह जितने भी बटन पट्टी के आठ फंदे हैं इनको सीधा भुनकर इस रो को हम कम्प्लीट करेंगे 17th रो यहां तक भुनकर मैंने कम्प्लीट कर ली है, अब यह 17th रो भुन जाने के बाद जो 18th रो हम भुनेंगे, जैसे हमने 16th रो भुनी थी, जिसमें हमने 1 फंदा स्लिप करके, नेक्स्ट बटन पट्टी के फंदों को सीधा भुनकर, इस फंदे को सीधा भुना था, फि पिर लास्ट में एक फंदा ये सीधा और बटन पट्टी के सारे फंदे सीधे भुनकर, इस रो को हमें यहां पर कम्प्लीट करना है, अब हम 19th रो पर आ गए है, यह जो 19th रो है, इसको हमें सेम एज इस जैसे हमने 17th रो भुनी थी, उसी तरह से हमें भुनना है, यह जो ब बटन पट्टी वाले फंदे हैं, इनको हमें सीधा बुनना है, फिर एक फंदा उल्टा, 7 पंदे सीधे, एक उल्टा, 7 पंदे सीधे, इस तरह से हम एंड में जब आएंगे, यहां पर एक पंदा ये उल्टा और 8 पंदे बटन पट्टी वाले सीधे भुनकर, इस रो को हमे उस रो में हमें ये फर्स्ट पंदा स्लिप करके बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनना है फिर एक फंदा ये सीधा साथ पंदे उल्टे एक सीधा साथ पंदे उल्टे जैसे हमने 18 रो बुनी थी इसी तरह से इस रो को बुनकर हमें कम्प्लीट करना है तो ऐसे इन दोनो रोज को बुन कर फिर उसके बाद 21st रोपे फिर से हमें ऐसे जाली देनी है तो ये दो रोज हम यहाँ पर बुन कर कम्प्लीट कर लेते हैं 19 और 20 रोज को बुन लेने के बाद अब 21st रोपर हम राइट साइड पर आ गए हैं यहां से अब हम इस तरह से जाली डालेंगे तो उसके लिए स्टाटिंग के बटन पटी के फंदे हैं इनको हम सीधा बुन लेते हैं अब हम यहां पर एक फंदा उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे ले जाएंगे और ये अब हमारे पास साथ फंदे हैं साथ फंदों में से जो सेंटर का फंदा है तीन फंदे हम ये बुनेंगे और फिर ये जो सेंटर के फंदे के दोनों साइड हम जाली देंगे तो पहले हम तीन फंदे सीधे बुन लेते हैं धागा आगे लेकर आएंगे, फिर ये जो फंदा है, सेंटर वाला फंदा, इसके दोनों साइड हमें जाली देनी है, तो एक तो जाली हमारी ये हो गई, फिर धागा आगे ले आएंगे, फिर ये नेक्स्ट तीन फंदे हम सीधे बुन देंगे, तो दूसरी जाली भी हमारी य तो फिर हमारे जो उसके बाद हमने रोज बुनी राइट साइड से तो हमने इनको पांच फंदों को सीधा बुना और रॉंग साइड से उल्टा और ये एक एक फंदा जो राइट साइड से तो हमने उल्टा बुना और रॉंग साइड से सीधा बुना तो इस तरह से हमारा हम यह बुनते चले गए फिर उसके बाद नेक्स्ट जब हमने इस रोबे फंदों को बढ़ाया तो इन पांच फंदों के साथ हो गए अब यहां पे जो यह साथ फंदे हमारे पास थे इसमें हम जब सेंटर के फंदे के आसपास जाली दे रहे हैं तो अब यह जब इसको इन जाल नेक्स्ट फाइव रोज जब हम बुन लेंगे इस रो के बाद फिर हमें आगे जब फाइव रोज के बाद सिक्स त्रो होगी फिर हमें इस तरह से जाली देनी है तो फिर यह 9 के 11 हो जाएंगे फिर 13 हो जाएंगे 15 हो जाएंगे 17 हो जाएंगे जितनी जाली आप देते एक फंदे के दोनों साइड हमने जाली दी फिर तीन फंदे सीधे बुने फिर हम इसको रपीट करेंगे देखे एक उर्टा फंदा फिर नेक्स्ट तीन फंदे सीधे धागा आगे लाएंगे इस सेंटर वाले फंदे के दोनों साइड हमें जाली देनी है एक ये हो गई फिर ध नेक्स्ट तीन फंदे सीधे, तो ऐसे हम इसको बुनते जाएंगे, और इस रो को हम यहां पे कम्प्लीट करेंगे, जैसे अभी तक हम बुनते हुए आये हैं, यहाँ एंड तक एक फंदा यह उल्टा, और नेक्स्ट बटन पट्टी के फंदो को सीधा बुनकर इस रो को हम कम कर लिया है अब इस रो के बाद हमें 5 रोज और बुननी है तो वो 5 रोज हमें कैसे बुननी है देखिए यहां से रॉंग साइड में अब हमारी जो 22nd रो होगी 22nd 24th और 26th यह 3 रोज हमें सेम बुननी है तो उसमें हमें इन बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनना है फिर यह फंदा सीधा और अब हमारे पास यहां पे 9 फंदे जो हो चुके हैं जाली के तुरू तो 9 फंदे हमें यह उल्टे बुनने है फिर एक फंदा सीधा फिर 9 फंदे उल्टे फिर एक फंदा सीधा 9 फंदे उल्टे एक सीधा इस तरह से हमें यहां पे एंड तक एक फंदा ये सीधा और ये बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनकर ऐसे हमें ये तीन रोज तो ये बुननी है और जो राइट साइड की रोज जो दो हम बुनेंगे उसमें हमें इन बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनकर ये एक फंदा उल्टा और फिर ये जो नेक्स्ट पंदो को में सीधा बुनना है और ये एक एक फंदा उल्टे का ये हमें इस तरह से बुनते जाना है और पटन पट्टी के पंदो को दोनों साइड से ही हमें सीधा बुनना है तो ऐसे दो रो हमें यहां पे 23rd और 25th ये दो रो तो ऐसे बुननी है और 22nd 24th और 26th ये तीनों रो और मैंने यहाँ पर बुनकर complete कर ली है अब हम यहाँ पर 27th row right side पर आ गए हैं तो यहाँ से जो starting के button पट्टी के फंदे हैं first फंदा slip करके उनको हम सीधा बुन लेंगे इन फंदों को सीधा बुनने के बाद अब हम यहाँ से फिर से यह जाली डालेंगे तो उसके लिए first फंदा यह जो है हम उल्टा बुनेंगे अब हमारे पास यहाँ पर यह जो सीधे फंदे हैं यह हमारे पास 9 है तो 9 में से starting के 4 फंदे हम सीधे यहाँ पर बुनेंगे और 4 इस side तो यह जो center का फंदा है इसको भी सीधा बुनते हुए इसके दोनों side हम यहाँ पर जाली देंगे तो पहले हम धागा पीछे लेकर जाएंगे उल्टा फंदा बुनने के बाल 4 फंदे सीधे बुन लेंगे धागा आगे लेकर आएंगे फिर इस फंदे को सीधा बुनेंगे जो center का फंदा है फिर धागा आगे लेकर आएंगे फिर next 4 फंदे हम सीधे बुन लेंगे तो ऐसे हमारी इस फंदे के दोनो side जाली आ जाएगी तो जो फंदे हमारे बढ़ते जा रहे हैं तो अब हमारे जब हम wrong side में इनको बुनेंगे तो ये हमारे फंदे 11 हो जाएंगे अब इसी को हम repeat करते जाएंगे सारे इसमें जैसे first फंदा धागा आगे लाकर ये उल्टा फंदा है इसको हम उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे फिर ये 9 फंदे आ जाएंगे हमारे जिन में से 4 फंदे हम सीधे बुनेंगे धागा आगे लेकर आएंगे इस center वाले फंदे के दोनों side हमें जाली देनी है एक जाली हमारी ये हो गए फिर धागा आगे लेकर आएंगे फिर next 4 फंदे बुनेंगे तो दूसरी जाली भी हमारी यहाँ पे हो जाएगी तो ऐसे हम end तक इसको repeat करते जाएंगे और फिर जब end में हम आ जाएंगे यहाँ पे तो यहाँ हमें वही जो एक फंदा इसको तो उल्टा बुनना है और 8 बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनके इस रोग को हम complete करेंगे 27 रोग को मैंने यहाँ तक बुनकर complete कर लिया है अब इसके बाद 5 रोज हमें बुननी है 5 रोज में वही 3 रोज जो हम wrong side की बुनेंगे जो हमारी next रो होगी 28, 30 और 32 यह 3 रोज हमारी wrong side की सेम बुनी जाएंगे जिसमें बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनके यह एक फंदा सीधा और अब हमारे पास यहाँ पे 11 फंदे हो गए हैं दो जाली से तो इन 11 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे फिर एक फंदा सीधा फिर 11 फंदे उल्टे इस तरह से हम इसको यहाँ एंड तक बुनते हुए आएंगे फिर यह एक फंदा सीधा और यह बटन पट्टी के 8 फंदे सीधे बुनकर इस तरह से हमें यह 3 रोव बुननी है और जो राइट साइड से हम इनको बुनेंगे यह बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनकर फिर एक फंदा यह उल्टा और 11 फंदे सीधे इस तरह से 29 और 31 यह दो रोव हम यहाँ से बुनेंगे तो इस तरह से यह 5 रोव हम बुनकर कम्प्लीट करेंगे 27 रोव को बुनकर कम्प्लीट करने के बाद next 5 rows और मैंने यहाँ पर बुनकर complete कर ली है अब हम यहाँ पर right side 33 row पर आ गई है अब इस में row में हम एक तो button hole देंगे यहाँ पर और इस तरह से जाली देते हुए इस row को बुनकर complete करेंगे तो यह जो button hole हम यहाँ पर देंगे 22 rows के gap पर इसी तरह से आगे हम button hole देते जाएंगे आपको जितने भी buttons अपनी sweater में लगाने हैं उसके basis पर equal distance maintain करते हुए equal gap देते हुए आपको button hole देने हैं तो यह button hole हम वैसे ही देंगे जैसे हम पहले दे रहे थे फंदो को सीधा बुनते हुए दो फंदो का एक center में हम बना लेंगे और इस तरह से हम button hole देंगे धागा आगे लेकर आएंगे दो फंदो को ऐसे एक बनाते हुए इनको सीधा बुन देंगे next फंदो को भी सीधा बुन देंगे अब इस तरह से ये फंदे हमारे बुन चुके हैं अब हम यहाँ पे इस design pattern को डालना start करेंगे जिसमें धागा आगे लाकर एक फंदा हम उर्टा बुनेंगे अब धागा पीछे लेकर जाएंगे हमारे पास ये जो सीधे फंदे हैं यहाँ पे इस रो में अब 11 सीधे फंदे हैं तो 11 फंदों में से पहले हम 5 फंदे सीधे बुन लेंगे और जो center वाला फंदा है इसके दोनों side हम जाली देंगे तो धागा आगे लेकर आएंगे फिर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे ऐसे एक जाली हो गई हमारी फिर धागा आगे लेकर आएंगे फिर दूसरी जाली भी हमारी यहाँ पे हो जाएगी और next 5 फंदों को हम सीधा बुन देंगे अब इसी को हमें रपीट करते जाना है धागा आगे लेकर आएंगे एक फंदा उल्टा फिर धागा पीछे लेकर जाएंगे पांच फंदे सीधे इन 11 फंदों में से तो यह पांच फंदे जब हम सीधे बुन लेंगे धागा आगे लेकर आएंगे और फिर center वाले पंदे के दोनों side जाली देने के लिए इसको हम सीधा बुनेंगे विए जाली हो गई फिर धागा गे लाएंगे फिर next 5 पंदों को सीधा बुनेंगे तो दूसरी जाली भी हमारी हो जाएगी तो इसी तरह से हम repeat करते जाएंगे इसको और फिर end में हमारे पास जो ये 9 पंदे हैं यहाँ पे हमारे जिसमें से 1 पंदा उल्टा और ये 8 बटन पट्टी के पंदों को सीधा बुनके इस रो को हम complete करेंगे इस रो को मैंने यहाँ तक बुनकर complete कर लिया है अब जो हमारी next wrong side की 3 rows होंगी 34, 36 और 38 इन 3 rows को हमें सेम बुनना है इसके लिए वो ही बटन पट्टी के पंदों को हम सीधा बुनेंगे फिर 1 पंदा सीधा अब हमारे पास यहाँ पे 13 पंदे हो जाएंगे तो इन 13 पंदों क यहाँ तक बुनते जाएंगे और end में यह एक पंदा सीधा और 8 बटन पट्टी के पंदों को सीधा बुनकर इस रो को हम complete करेंगे तो ऐसे हमें यह 34, 36 और 38 यह 3 rows बुननी है और right side में यह जो रो हम बुनेंगे 8 पंदों को हम सीधा बुनेंगे और 1 पंदा उल्टा 13 पंद के पंदों को सीधा बुनके 35 और 37 यह 2 rows हमें ऐसे यहाँ पे बुननी है तो इस तरह से हम यह 5 rows बुनकर फिर next जो हमारी 39 रो आएगी उस पे हम इस तरह से जाले देंगे तो यह 5 rows में बुनकर complete कर लेती हूं 33 रो को बुनकर complete करने के बाद next 5 rows यहाँ पे मैंने बुनकर complete कर अब हम राइट साइड 39 रो पर आ गए हैं तो इस रो में स्टार्टिंग में हमें यह पर्स्ट पंदा स्लिप करके जो बटन पट्टी के फंदे हैं उनको सीधा बुनना है इन फंदों को सीधा बुनने के बाद अब यहाँ पे हम जाली डालेंगे तो उसके लिए डिजाइन पैटन डालना स्टार्ट करेंगे धागा आगे लाकर एक फंदा उल्टा बुनिए धागा पीछे लेकर जाएंगे अब हमारे पास यहाँ पे यह जो फंदे हैं 13 फंदे ह का फंदा है उसको लेकर उसके आसपास हमें यहाँ पे जाली देनी है तो पहले हम यहाँ पे 6 फंदे छे फंदे सीधे बुनेंगे 6 फंदों को सीधा बुन लेने के बाद धगा आगे लेकर आएंगे फिर ये सेंटर के फंदे को सीधा बुनेंगे ऐसे एक जाली ये हो गई हमारी फिर धगा आगे लेकर आएंगे फिर next 6 फंदे हम यहाँ पे सीधे बुन देंगे तो इसी को अब हमें repeat करते जाना है एक फंदा उल्टा फिर six फंदे सीधे धागा आगे लाकर फिर एक फंदा ये सीधा हम बुनेंगे फिर धागा आगे लाकर फिर next six फंदे सीधे बुनेंगे तो इसी तरह से हमें इस सारी रो को बुनना है इस तरह से इस रो को भुनते हुए हम end में जब आ जाएंगे तो end में ये जो एक फंदा उल्टा और उसके अलावा जो बटन पट्टी के फंदे हैं इनको सीधा भुनकर इस रो को हम complete करेंगे इस 39th रो को यहां तक भुनकर complete करने के बाद अब हमें 5 rows भुननी है तो वो 5 rows में 3 हमारी wrong side की rows सेम भुनेंगे जिनको हम 40, 42 और 44 ये 3 rows हमें सेम भुननी है जिसमें ये बटन पट्टी के फंदों को सीधा भुनना है फिर ये एक फंदा ये सीधा अब हमारी हाँ पे 2 जाली से 15 फंदे हो जाएंगे तो इन 15 फंदों को उल्टा भुनना है एक फंदा सीधा, 15 फंदे उल्टे, एक सीधा, 15 फंदे उल्टे इसे sequence को follow करते हुए end में जब हम आएंगे तो यहाँ पे ये एक फंदा सीधा और 8 बटन पट्टी के फंदों को भी सीधा भुननके ये 3 rows हमें सेम भुननी है और राइट साइड से जो बटन पट्टी के फंदे हैं इनको हम सीधा भुननेंगे फिर एक फंदा उल्टा, 15 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, 15 फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, 15 फंदे सीधे पर ये 5 rows ऐसे हम भुनकर कमप्लीट कर लेंगे और फिर हम जब 45 फ़ोपर आएंगे तब हम इस तरह से जाली देंगे तो वहां तक मैं भुनकर कमप्लीट कर लेती हूं इसे फाइब रोस मैंने इहां पर भुनकर कमप्लीट कर ली हैं अब हम ब्राइट साइड में 45 प्रो पर आ गए हैं, अब यहाँ पे हम लास्ट टाइम ये जाली डालेंगे, फिर ये पार्ट हमारा कम्प्लीट हो जाएगा, तो इससे पहले जो ये बटन पट्टी के फंदे हैं, ये पहले हम सीधे बुन कर कम्प्लीट करेंगे, इन फंदों को सीधा बुन लेने के बाद धागा आगे लेकर आएंगे, अब हम यहाँ पे एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, ये जो अब हमारे पास 15 फंदे थे, इन में से हम 7 फंदे सीधे बुन लेंगे, इन 7 फंदों को सीधा बुनने के बाद ये जो सेंटर का फंदा है, इसके दोनों साइड हम जाली देंगे, तो इसके लिए धागा आगे ले आएंगे, फिर इस फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे ले आएंगे, फिर नेक्स्ट साथ फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा और आठ बटन पट्टी के फंदे जो हैं इनको बुनकर इस रो को हम कम्प्लीट करेंगे 45 रो को मैंने यहां तक बुनकर कम्प्लीट कर लिया है अब इसके बाद 5 रोज हमें बुननी है जो रोंग साइट से 3 रोज सेम हम बुनेंगे वो होंगी हमारी 46, 48 और 50 रोज इसमें हम स्टार्टिंग के यह 8 बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनेंगे फिर यह एक फंदा सीधा फिर 2 जाली से अब हमारे यह 17 फंदे हो जाएंगे इन सभी फंदों को हमें यहां पे उल्टा बुनना है फिर एक फंदा सीधा 17 फंदे उल्टे इसे सिक्वेंस को फॉलो करते हुए जब हम बुनते हुए end में आ जाएंगे तो यहां पे यह एक फंदा सीधा और यह 8 बटन पर्टी के फंदों को सीधा भुनकर इस तरह से हमें यह three rows भुनकर complete करने है और right side से हमें 47th और 49th यह 2 rows सेयम भुननी है जिसमें starting में यह बटन पर्टी के फंदों को 8 पंदों को सीधा भुनना है एक फंदा उल्टा, 17 फंदे ये सीधे, एक फंदा उल्टा, 17 फंदे सीधे, इस तरह से जब हम इसको बुनते हुए यहाँ पे end में आ जाएंगे तो एक फंदा हमें ये उल्टा बुनना है और 8 बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनकर इस तरह से ये 2 रोज हमीं complete करनी है तो रॉंग साइड की 3 रोज और राइट साइड की 2, टोटल 5 रोज हम बुनकर इसको पार्ट को complete करेंगे 5 रोज बुन लेने के बाद इस पार्ट की 50 रोज हमने टोटल बुनकर complete की है 50 रोज में ये अपर पार्ट हमारा अब complete हो चुका है स्टार्टिंग में 81 स्टिचेज लेकर हमने जब इसको बुनना स्टार्ट किया तो जो भी रोज हमने बुनी जिस रो में हमने ये फंदो को increase किया है जाले के तुरू 32 फंदे हर एक रो में हमारे बढ़ते चले गए और ये हमने 7 बुनी है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 साथ बार ऐसी रोज बुनी है जिसमें हमने जालिया देते हुए फंदो को बढ़ाया है अब हमारे पास टोटल 305 स्टिचेज हैं 305 फंदे हैं और अब हम यहाँ पे इन फंदो को डिवाइड करेंगे Division हम यहाँ पे दोनों साइड sleeves के लिए 63, 63 फंदे रखेंगे और back के पार्ट में 85 फ्रंट के दोनों पार्ट में इस पार्ट में भी 47 और इसमें भी 47 ऐसे हम इनका division करेंगे तो अब हम यहाँ से इनका division करना स्टार्ट करेंगे इसको हम बुनेंगे नहीं, पहले हम यहाँ पे जो front और back के part के फंदे हैं, उनको तो circular needle में रखेंगे, और जो हमारे sleeves के फंदे हैं, उनको हम अलग सलाईयों में इस तरह से डाल कर डिवाइड करेंगे, तो यहाँ से अब हम इसको count करते हुए पहले 47 फंदे circular needle में डालते जा यहाँ पे अलग इस तरह की two pointed needle हम लेंगे, और उसमें हम जो sleeves के फंदे हैं, उनको डालते चले जाएंगे, 63 फंदे count करते हुए हम इस सलाई में डाल लेंगे, 63 फंदे इस तरह से मैंने यहाँ पे इस सलाई में डाल लिये हैं, अब इसके बाद यह circular needle में जो 47 फंदे तो हम count करते हुए back के part के 85 फंदे भी हम इसी सलाई में डाल लेंगे, 85 फंदे back वाले भी इसी सलाई में डालने के बाद, अब यहाँ से next दूसरी sleeve के 63 फंदे, next two pointed needle में हम डाल लेंगे, count करते हुए 63 फंदो को यहाँ तक डाल लेने के बाद, अब फ्रंट के इस part के 47 जो फंदे हमारे बचे हैं, उनको भी हम circular needle में इसमें डाल लेंगे पंदो का division हमारा हो चुका है, अब इसके बाद हम next part बुनेंगे, next part बुनने में जो हमारी sleeves हैं, उनको तो हम अलग-अलग बुनेंगे, जो हमारा back और front parts हैं, उनको इकठा एक साथ बुनेंगे यहां से next part जब हम बुनेंगे तो उसमें हम अपना design भी change करेंगे, आप अपनी पसंद से जो चाहें design डाल कर इस next part को बुन सकते हैं, मैं यहां पर यह वाला design यूज़ करके इस next part को बुनोंगी अब इस design का वीडियो अलग से मैंने upload किया हुआ है, अगर आप इस design को सीखना चाते हैं, तो इसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इस design को सीख सकते हैं इस design को डालते हुए, सबसे पहले अब हम sleeves तयार करेंगे, पहले दोनों sleeves में यह design डालेंगे, फिर उसके बाद front और back के part को इकठा बुनते हुए, इस design को डालेंगे यहां से जब हमने इसको divide किया था, इन part को बुना था, तो हमारा thread यहां पे था, इसको हम यहीं छोड़ देंगे sleeves को बुनने के लिए, यहां से अलग thread हम attach करके, right side से पहले इस sleeve को इस design से बुनेंगे, फिर जब यह complete हो जाएगे, फिर उसके बाद यहां पे thread attach करके, यहीं से हम दूसरी sleeve को बुनेंगे, इस sleeve के जितना ही, और जब यह हमारी दोनों sleeves तयार हो जाएगे, फिर इसके बाद ह गठा हमें किस तरह से इसको बुनना है, 63 फंदों पर इस design pattern को डालते हुए, जहां से हमने design डाला, वहां से यहां तक total इस design से 75 रोज मैंने यहां पर बुनकर complete कर ली है, अब 76 रो में जो हमारी wrong side की रो होगी, इस रो को हम सारी रो को उल्टा बुनकर complete करेंगे, हमारे पास जो 63 फंदे हैं, उनको हम reduce करके यहां पर 49 बना लेंगे, इसके लिए हम इस रो को जब उल्टा बुनना start करेंगे, तो पर्स पंदा ऐसे slip करके, एक पंदा हम बुन लेंगे, तो दो फंदे हो गए हमारे, फिर दो फंदों को ऐसे इकठा लेते हुए, उल्टा बुनते तो ऐसे ही हमें यह सारी रो बुनकर complete करनी है, और इन पंदों को reduce करके 49 बना लेना है, इस रो को मैंने यहां तक बुनकर complete कर लिया है, और पंदे अब हमारे reduce होके 49 हो चुकी है, अब राइट साइड से जब इसको हम बुनना start करेंगे, अब हमें इस design pattern को नहीं देना, यहा नेक्स्ट हम फंदों को उल्टा बुनते जाएंगे, राइट साइड हो या रॉंग साइड हो दोनों तरफ से हमें ऐसे ही उल्टा बुनते हुए इन 9 rows को complete करना है, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए 9 rows यहां तक बुनकर हमने complete कर लिया है, अब उसके बाद ह इस tenth row में हमें सारे फंदो को bind off करना है ऐसे हम दो फंदो को लेंगे और एक बना देंगे फिर इस फंदे को दुबारा से सलाई में डालेंगे और फिर एक फंदा और include करके दो फंदो का एक बना देंगे फिर इसे सलाई में डालेंगे फिर एक और फंदा हम लेंगे दो फंदो का एक बनाते जाएंगे तो ऐसे हम यहाँ पे यह सारे फंदो को बाइंड ओफ कर लेंगे इन फंदो को यहाँ तक बाइंड ओफ करने के बाद एंड में हमारे पास यह एक फंदा होगा इसमें से हमें thread को ऐसे बीच में से निकाल कर ऐसे खीच देना है और यहां से हमें जितना thread चाहिए stitching के लिए वो हम यहीं से रखकर extra thread को cut कर देंगे तो ऐसे हमारी स्लीव ready हो जाएगी इसी तरह से जैसे मैंने ये स्लीव तयार की है ऐसे ही दूसरी स्लीव भी मैंने बुनकर complete कर ली है इसको भी same as it is के स्लीव के जैसा ही बुला है अब यहां से हम front और back के part को इकठा लेते हुए बुनेंगे तो उसके लिए हम यहां से start करेंगे जहां पर पहले हमारा ये thread attached था यहां से हम इसको right side से बुनना start करेंगे इसमें जो ये हमारे button पटी के फंदे हैं इनको तो 8 फंदों को सीधा बुनेंगे फिर 1 फंदा उल्टा फिर 5 फंदों पर डिजाइन फिर 1 फंदा उल्टा फिर 5 फंदों पर डिजाइन फिर 1 उल्टा 5 फंदों पर डिजाइन इस तरह से हमारा यही वाला डिजाइन यहाँ पे continue होता जाएगा यहाँ तक हम जब front part के फंदों को सारे को भुन लेंगे फिर हम यहाँ से back part के साथ इसको attach करते हुए यही से हम design continue करते हुए जाएगे और जब back के हमारे सारे फंदों में design डल जाएगा फिर यही से जो दूसरा front part है उसके साथ हम यहाँ से join करते हुए इस design को यहाँ तक बुनेंगे और पिर जब end में आ जाएगे तो यहाँ पे एक पंदा हमारा उल्टा और 8 बटन पट्टी के फंदों को सीधा बुनकर तो ऐसे हम इसकी length को यहाँ पे बुनकर complete कर लेंगे तीनों part के फंदों को इकठा लेते हुए मैंने यहाँ पे इसी design pattern से जो sleeves में डाला था बुनकर यहाँ पे इसको complete कर लिया है जहां से हमने यह design डालना start किया था वहाँ से लेकर यहाँ तक total 80 rows मैंने बुनकर complete कर ली है अब इसके बाद हम यहाँ पे जैसे हमने sleeves में यह गाटर स्टेच के lines दी थी इनको हम देकर इस part को complete करेंगे इसके लिए right side से हम अब इसको बुनना start करेंगे right side हो या wrong side दोनों तरफ से 9 rows सीधा सीधा बुनते हुए अब हमें complete करनी है और 10th row पर आकर हम इन पंदों को bind off कर देंगे तो यह जो rows है दोनों side से सीधा सीधा 9 rows हम बुनकर complete कर लेते हैं दोनों side से सीधा सीधा बुनते हुए 9 rows बुनकर complete करने के बाद 10th row पर आकर मैंने इन सारे पंदों को bind off कर दिया है अब ये पार्ट हमारा complete हो चुका है अब हम यहाँ पे दोनों स्लीव स्टिच करेंगे इस स्लीव को यहाँ से लेकर यहाँ तक और दूसरी स्लीव को भी यहाँ से लेकर यहाँ तक हम स्टिच करेंगे और ये तो तीनों पार्ट हमारे इकटे ही थे तो इसमें तो हमें कुछ भी स्टिचिंग करने की ज़रूरत नहीं है इस तरह से इनको स्लीव को स्टिच करके और यहाँ पे बटन्स लगाकर हम इसको रेडी कर लेंगे फिर फाइनली मैं इसका लुक आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से हमारा इसका लुक आएगा स्लीव को स्टिच करके बटन्स लगाकर मैंने इस स्वेटर को कमप्लीट कर लिया है अगर आपको यह पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेर कीजिए, मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजिए थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग